हाई दोस्तों मैं हूँ हरीश और हम पावर ओफ सबकॉंसियस माइंड की समरी देख रहे थे आगे के अध्याय नो और दस में हम जाने में की कैसे हम अपने सबकॉंसियस माइंड की पावर को पैसे और अपने अमीर होने के लिए इस्तेमाल कर सकते तो आईए सुरू करते हैं गुधारन से कि लेख का एक दोस्त सालाना पचेतराजार डोलर कमाता है यानि वजबग पच्पन लाक रुपे वो एक बार दुनिया गुणने के लिए नो महिने की लंबी छुटी लेकर एक क्रूज पर गया उसने खूब पैसे उड़ाए मज़े किये और जब वो वापस काम पर लोटा तो उसने कुछ महसूस किया कि उनके कई साथी जो उनसे बिजनेस के बारे में जागा जानते थे तो इवन बहतर काम कर सकते थे लेकिन वो सारे उनसे छोटी पोजिसन में ही रह गए थे और उनसे कम सेलरी भी लेते थे ऐसा क्यों था क्योंकि उन सबको ना तो अपने सबकॉंसियस की पावर के बारे में पता था और ना ही कोई इंट्रेस्ट और इसलिए उनके कोई बड़े सपने नहीं थे ऐसे लोग एक तरह से क्रियेटिविटी से भी अक्सर कोसो दूर रहते हैं सच तो ये है कि कोई भी रातो रात अमीर नहीं बनता सिर्फ सोचने भर से इसके लिए आपको सबकोंसियस मायंड में कुछ नए आइडिया सोचने होगे इसे मोटिवेट करना होगा तभी तो ये आपको अमीर बनने में मदद कर पाएगा इसे मोटिवेशन देते रहे कि आप अमीर है आप पॉफिट कमा रहे हैं और आपका सबकोंसियस जो नए विचार आपको देगा उन पर काम करना शुरू कर दे जो आप कहे उस पर पूरी तरे यहिए शुरू करें क्योंकि आपका सबकोंसियस तभी उन आइडिया को एकसेप्ट करेगा जब आप अपने conscious mind में भी उन्हें accept करेंगे अगर आपको ज़्यादा पैसे कमाने की चाहत नहीं है तो फैल होने की राह में यही पहला कदम होगा सबसे पहले तो यह कि दिलो दिमाग से यह विचार निकाल देगी पैसा सब बुराई की जड़ है क्योंकि जब आप इसे बुराई मान कर नफरत ही करेंगे तो भला इसे कैसे अपनी तरब अट्रेट कर सकते हैं पैसे से नफरत करेंगे तो आपके हाथ कुछ नहीं लगने वाला इसके बदले पैसे को अपना सबसे बड़ा दोस्त समझ कर इसे प्यार करें अपने अमीर होने पर एकिंग रखें जो लोग पैसे की बुराई करते हैं अक्सर वही किसी ना किसी फाइनेंसियल प्रेसाने से गुजर रहे होते हैं जो ऐसा सोचता है उसके दोस्त जब उससे ज़्यादा कमाते हैं और आगे निकल चुके होते हैं तो ऐसे लोग जल्भून कर खाक हो जाते हैं उनका दिमाग लेगेटिव विचारों से भर जाता है जिस चीज के लिए वो प्रे कर रहे होते हैं अब उसी को कोस्ते रहते हैं पैसे की ताकत बड़ी हैं अगर इसे भगवान ना बनाएं पैसा तो बस सफल होने की एक निसानी है असलिक खजाना तो हमारे दिमाग में चुपा है जो हमारे विचार है इसलिए पैसे की कभी वी बुराई ना दरें तो आगे बढ़ते हैं अध्याए 11 और 12 में हम देखते हैं कि हमारा सबकॉंसियस माइंड हमारे इस सफलता का साथी किस परकार है अब अध्याए 11 और 12 में हम देखेंगे कि आपका सबकॉंसियस माइंड आपकी सफलता का साथी कैसे है और किस तरह से साइंटिस्ट इसका इस्तेमाल करते है जो लेकक हमें बताता है उसमें सफल होने के तीन खास स्टेप्स है स्टेप पहला है कि अपने पसंद की चीजें करें जिनसे आपको खुसी मिलती हो अगर आपको पता नहीं कि वो क्या है तो उसे जानने के लिए पुरे दिल से प्रातना करें तूसरा स्टेप जो है वो है कि किसी एक खास चीज में महारत हासिल करें जो आपको पसंद हो उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी रखें जैसे कि माल लो आपको डेंटिस्ट का काम पसंद है तो इसकी किसी खास ब्रांच में स्पेसलिस्ट बन जाएं जैसे एंडोडोक्टिक्स या औरल सरजरी या किसी ओर चीज में स्टेप नंबर तीन जो है वो है कि जो भी आपको पसंद हो उस सिर्फ आप तक ना सिमित रहे सिर्फ आप ही नहीं बलकि बाकी लोगों के भी काम आए अपने पसंद से दूसरों का भी भला करें तो वहतर होगा इन सब स्टेप्स को अपनाते वक्त अपने सबकॉंसियस की पावर को कभी न भोले बहुत से साइंटिस्ट इस बात को जानते और मानते थे एडिसन, मारकोनी, आइंस्टाइन और बाकी बहुत से साइंटिस्ट अपने सबकॉंसियस की आवाज सुनते थे और इसका उन्हें बहुत फाइदा भी हुआ। बहुत कामयाब इनेट्रिकल साइंटिस्ट टेसला को जब भी कोई आइडिया आता थो तो वो अपने ख्यालों में ही उसका इन्वेंसिंग कर लेते थे। वो चाहते थे या जानते थे कि अपने सबकॉंशियस का इस्तेमाल करके वो जो चाहे वो बना सकते हैं। उनका दिमाग उस पोईंट पर पहुँच चुका था कि किसी भी डिजाइन के इन्वें होने से पहले ही उनके दिमाग को इस डिजाइन का डिफेक्ट भी नजर आ जाता था। इसलिए इमिन्ट करने से पहले ही वे डिजाइन इस तरह से बनाते थे कि उसमें कोई डिफेक्ट ही ना रहे जिससे उनका पैसा और वक्त बर्बाद होने से बच जाता था तो ये थी हमारी आज की समरी जय हिंद जय भारत चुड़े रहने के लिए सुक्रिया विलते हैं अगली कड़ी में